Hello student, welcome to chemistry with Aryan Tiwari. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे ग्रुप फिफ्टींथ Nitrogen family element, ठीक है। तो इससे रिलेटेड जो है हम कुछ क्वेश्चंस देखेंगे जो एनसीईआरटी में जो क्वेश्चन होता है कैसे बनता है, या एनसीईआरटी से क्वेश्चंस कैसे आ सकते हैं उसके बारे में हम बात करेंगे। और ये पूरा एनसीईआरटी एक्सट्रैक्ट है और अगर आप term 1 का पेपर देना चाहते हैं तो मुझे लगता है ये काफ़ी आपका हेल्प कर सकता है और आईआईटी जेईई नीट में भी ये हेल्प कर सकता है। क्यों? क्योंकि ये ना, ना, पूरा आपका एनसीईआरटी एक्सट्रैक्ट है, ठीक है। तो फर्स्ट ये देखिए, आपको स्टार्ट करते हैं यहाँ पे। मैं आशा करता हूँ कि आप लोग ठीक होंगे और आपका प्रिपरेशन अच्छा चल रहा होगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहा है, इसको हमें समझने की यहाँ पे ज़रूरत है। तो क्वेश्चन नंबर वन क्या बोल रहा है वो समझते हैं। तो देखिए यहाँ पे कह रहा है कि फिल इन द ब्लैंक, ठीक है, fill in the blank by choosing an appropriate option, ठीक है, by choosing an appropriate option is ये सिंथेटिक, ठीक है। तो यहाँ पे फर्स्ट आपको फिल करना है और उसके बाद synthetic radioactive element of a group fifteen। तो फिफ्टींथ ग्रुप का रेडियो, रेडियो एक्टिव एलिमेंट आपको क्या करना है, चेक करना है और यहाँ पे लिखना है। और हैविंग द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन और उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी हमें लिखना है, ठीक है। तो हम यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। देखिए आपको क्या करना है, तो पहले आपको क्या नाम है, Nitrogen family लिख लूँगा। Nitrogen होगा, फास्फोरस होगा, आर्सेनिक होगा, एंटीमनी होगा, बिस्मथ होगा और अन अन पेंटियम होगा, ठीक है। अन अन पेंटियम, देखिए अन अन पेंटियम को क्या कहते हैं, अन मीन्स होता है वन, अन मीन्स होता है वन, पेंटियम मीन्स होता है फाइव। तो इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है, वन हंड्रेड फिफ्टीन। या तो आप यहाँ से पता कर सकते थे, या तो आप ये बता सकते हैं कि देखो आपका होता है सेवन, हमें वन टाइम एट जोड़ना होता है, टू टाइम एटीन और वन टाइम आपको, टू टाइम आपको थर्टी टू, तो आपको एटॉमिक नंबर पूरा मिल जाएगा। ये पूरे पी ब्लॉक के लिए ये लागू होगा, ठीक है। तो देखिए आपको सेवन है और एट है, तो एट सेवन कितना हो जाएगा आपका फिफ्टीन, फिफ्टीन में एटीन जोड़ेंगे तो हो जाएगा थर्टी वन, ठीक है। और उसके बाद, उसके बाद थर्टी थ्री होगा, ठीक है। उसके बाद अगर बात करते हैं यहाँ पे अगर बात करें तो उसके बाद यहाँ पे देखिए अट्ठारह अगर आप ऐड कर रहे हो उसमें तो क्या आ जाएगा आपका फिफ्टी वन आ जाएगा। फिफ्टी वन में अगर थर्टी टू ऐड कर रहे हो, ठीक है, तो कितना आ जाएगा आपका एट्टी थ्री आ जाएगा, ठीक है। एट्टी थ्री में थर्टी टू ऐड करोगे तो वन हंड्रेड फिफ्टीन आ जाएगा, ठीक है। तो ये मिल गया आपको एटॉमिक नंबर। तो फिफ्टीन से यहाँ पे आपको मिल जाता है इसका आंसर, यानी ए एंड बी तक पहुँचेंगे, लेकिन ये सी और डी यहाँ पे कैंसिल हो गया। अब देखो यहाँ पे आपको थोड़ा सा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में प्रॉब्लम हो सकते हैं। देखिए यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे पूछ रहा है कि यहाँ पर रेडॉन आएगा या फिर जेनान आएगा। तो करना क्या होता है, यहाँ पर देखिए Nitrogen है तो इसके लिए हम यूज करते हैं हीलियम, हीलियम होता है टू, ठीक है। तो वन एस टू इसी को कहते हैं, ये किसके इक्वल होता है वन एस टू, उसके बाद क्या आता है आपका टू एस टू आता है और टू पी, और उसके बाद थ्री आ जाता है, ठीक है। उसके बाद फिफ्टीन का आपको क्या करना है, तो फिफ्टीन में के में आपको क्या लेना है, हीलियम के बाद आ जाएगा आपका नियान, नियान का होता है टेन, उसके बाद नियान के बाद आता है आर्गन, आर्गन के बाद क्या आता है आपका क्रिप्टॉन, क्रिप्टॉन के बाद क्या आता है आपका जेनान, जेनान के बाद क्या आता है आपका रेडान आता है, ठीक है। तो इसका जो अनंत पेंटियम का जब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बनाएंगे तो क्या आ जाएगा आपका रेडान आ जाएगा, ठीक है।
अब देखो इसमें थोड़ा सा और ट्रिक ध्यान देंगे। देखो इसमें हमने 32 ऐड किया था, अब 32 इलेक्ट्रॉन किसमें आएगा, तो 32 हम ध्यान में देंगे तो 32 इलेक्ट्रॉन किसमें आ सकते हैं, एस में 2 इलेक्ट्रॉन आ सकता है, पी में 6 इलेक्ट्रॉन, डी में 10 और एफ में कितना आ जाएगा 14, ठीक है। तो एफ में 14 होगा, डी में 10 हो जाएगा और पी में कितने होते हैं 6 और इसमें एस में कितना आ जाएगा आपका 2। तो टोटल अगर बात करते हैं तो ये 18 हो जाएगा, यानी 32 आ जाता है। तो ये बात ध्यान में रखना है कि जब भी आपका रेडान देगा उसके बाद आपको ये चारों ऑर्बिटल जरूर दिखेंगे, यानी एस पी डी एफ चारों दिखेंगे। देखो यहाँ पर एस दिखा, फिर डी दिखा, एफ दिखा, फिर डी दिखा, देखो पी भी दिखा और एस भी दिखा, ठीक है। तो यहाँ पर एस पी डी एफ चारों मिल गए, ठीक है। तो यही हम कह सकते हैं, इस टाइप से थोड़ा सा और शॉर्टकट मार सकते हैं और ये ऑप्शन हो जाएगा आपका, ये राइट ऑप्शन हो जाएगा। यहाँ रेडान से आपको डायरेक्ट पता चल जाता, आगे पढ़ने की हमें कोई ज़रूरत नहीं थी। अब क्वेश्चन नंबर टू चेक कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है, the oxidation of nitrogen is highest in. तो ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ नाइट्रोजन बताना है किसमें हाईएस्ट होगा। तो वेरी सिंपल क्वेश्चन था ये। देखिए आपका यहाँ पर देखिए थ्री एन थ्री एच है, तो हाइड्रोजोइक एसिड उसको बोलते हैं। अब आपको ये पता है कि यहाँ पे नाइट्रोजन होता है, इलेक्ट्रॉनिटी हाई होती है, हाइड्रोजन की कम होती है, तो इसका मतलब इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन डेंसिटी नाइट्रोजन खींचेगा तो इस पर क्या आ जाएगा प्लस। तो हम कह सकते हैं जिसका निकालना होगा उसको हम एक्स सपोज करेंगे, लेकिन नंबर ऑफ आइटम कितने हैं थ्री, तो थ्री एक्स हो जाएगा। और हाइड्रोजन जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा तो प्लस वन होगा और इक्वल टू जीरो, तो हम कह सकते हैं three x equal to minus one हो जाएगा। और एक्स इक्वल टू क्या आ जाएगा, तो वन बाई ये मल्टीप्लाई है तो उधर जाएगा डिवाइड हो जाएगा, तो वन बाई थ्री। तो इसका ऑक्सीडेशन स्टेट कितना आ गया, माइनस वन बाई थ्री आ गया। दूसरा देखते हैं अमोनिया है, तो अमोनिया में अगर बात करते हैं तो ये अमोनिया को नाइट्रोजन को एक सपोज करेंगे, हाइड्रोजन जो होता है वो जानते हैं प्लस वन होता है, लेकिन हाइड्रोजन है कितना, तो कहेंगे थ्री, तो थ्री हो जाएगा इक्वल टू जीरो, तो एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा माइनस थ्री, ठीक है। तो यहाँ पर अमोनिया में जो ऑक्सीडेशन स्टेट होता है वो माइनस थ्री हो जाएगा। उसके बाद अगर हम यहाँ पे बात करते हैं एन एच टू एच है, ठीक है, तो एन एच टू ये ओ एच है, तो ठीक है हाइड्रोक्सिल एमीन है, तो यहाँ पर नाइट्रोजन को क्या सपोज करोगे एक्स, यहाँ पर हाइड्रोजन जो होता है वो प्लस टू हो जाएगा, ठीक है, प्लस वन होता है और दो है तो प्लस टू हो जाएगा। ऑक्सीजन जानते हो कि माइनस टू होता है तो माइनस टू हो जाएगा। हाइड्रोजन का कितना होता है आपका प्लस वन होता है, इक्वल टू जीरो लिखेंगे, minus two plus two cancel, तो x plus one equal to zero हो जाएगा, एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा माइनस वन आ जाएगा। तो यहाँ पे बात करें तो इस पर जो नाइट्रोजन का ऑक्सीडेशन स्टेट होगा वो माइनस वन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर दिया है एन एच टू या एन टू एच फोर दिया है, तो यहाँ पर देखिए नाइट्रोजन को टू एक्स सपोज करेंगे, हाइड्रोजन क्या हो जाएगा फोर प्लस हो जाएगा इक्वल टू जीरो, तो एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा, तो हम कह सकते हैं ये उधर जाएगा तो माइनस फोर हो जाएगा और डिवाइडेड बाई टू हो जाएगा, तो यहाँ पे कैंसिल करोगे तो माइनस टू, तो हम कहेंगे इस पे आ जाएगा माइनस टू। अब कह रहा है कि इसका हाई ऑक्सीडेशन स्टेट हाईएस्ट होगा, तो हाईएस्ट किसका हो जाएगा, तो हम कहेंगे कि माइनस वन बाई थ्री सबसे ज़्यादा है, ठीक है। माइनस में ध्यान में रखें वैल्यू जितना कम उतना ही हाईएस्ट होगा, ध्यान में रखना है, तो माइनस वन बाई थ्री हो जाएगा, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर अगला कोई कह रहा है, क्वेश्चन नंबर थर्ड में कह रहा है which of the following show the nitrogen in the in its increasing order of the oxidation state. तो ऑक्सीडेशन स्टेट का क्या कर रहा है, इंक्रीजिंग ऑर्डर आपको बताना है, ठीक है। तो वो कितना होगा वो हमें समझना है, ठीक है। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, निकालना पड़ेगा ऑक्सीडेशन स्टेट। तो ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे निकालेंगे उसको हम समझते हैं। देखिए सेम कंडीशन वही है, देखिए यहाँ पर दिया है एन टू ओ यानी नाइट्रस ऑक्साइड दिया है, तो नाइट्रस ऑक्साइड का कितना हो जाएगा, देखिए नाइट्रोजन को सपोज करेंगे कि यह टू एक्स है, ठीक है, और ऑक्सीजन का माइनस टू होता है तो इक्वल टू जीरो हो जाएगा। तो हम कह सकते हैं two x equal to plus two हो जाएगा ये, और टू टू से कैंसिल हो जाएगा तो प्लस वन आ गया। तो यहाँ पर नाइट्रस ऑक्साइड में कितना आ जाएगा, प्लस वन हो जाएगा, तो यहाँ पर लिखेंगे हम प्लस वन। नाइट्रिक ऑक्साइड है एन ओ, तो एन ओ है आपका नाइट्रिक ऑक्साइड, इसको क्या कहेंगे, देखो ये तो सिंपल सी बात है, ऑक्सीजन पर माइनस दो होगा तो इस पर क्या हो जाएगा, प्लस टू होगा। तो यहाँ पर हम डायरेक्ट कह सकते हैं इस पर क्या आ जाएगा, प्लस टू। अब यहाँ पर एन ओ टू समझते हैं, एन ओ टू में नाइट्रोजन को एक्स मानेंगे, ऑक्सीजन जो होता है वो जानते हैं कि आपका ऑक्सीजन पर माइनस टू होता है तो दो ऑक्सीजन है तो माइनस फोर हो जाएगा, जीरो इक्वल टू कितना हो जाएगा आपका, उधर जाएगा तो प्लस फोर। तो यहाँ पर नाइट्रोजन पर ऑक्सीडेशन स्टेट कितना आ गया, प्लस फोर आ गया। उसके बाद एन ओ थ्री चेक कर लेते हैं, माइनस में है, नाइट्रेट आयन इसको बोलते हैं, इसको हम एक्स मानेंगे, तीन ऑक्सीजन है तो देखो एक पर तो दो माइनस होगा तो तीन पर कितना हो जाएगा, छः माइनस हो जाएगा, इक्वल टू कितना माइनस वन, तो एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा, six minus one equal to कितना आ जाएगा, प्लस फाइव। तो यह नाइट्रेट आयन पे क्या होता है, ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस फाइव हो जाएगा। और यहाँ पर एन एच फोर दिया हुआ है, तो एन एच फोर जो है आपका प्लस है, तो यहाँ देखिए नाइट्रोजन जो होता है ना, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन में बात करें नाइट्रोजन की इलेक्ट्रॉनिटी हाई होगी तो इसको हम एक्स मानेंगे। अब यहाँ देखिए हाइड्रोजन हो जाएगा प्लस में जाएगा तो प्लस फोर हो जाएगा, और यहाँ पर देखिए प्लस वन होता है तो फोर है तो प्लस फोर हो जाएगा, इक्वल टू क्या लिखोगे आप, प्लस वन लिखोगे, ठीक है। तो इक्वल टू देखो जो चार्ज होता है उस तरफ लेकर जाना होता है हमें, ठीक। तो एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा, तो हम कहेंगे ये प्लस है उस तरफ जाएगा तो माइनस फोर हो जाएगा, प्लस वन हो जाएगा तो कितना आ जाएगा आपका, माइनस थ्री आ जाएगा। तो ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस थ्री है, तो सबसे ज़्यादा सबसे कम किसका हो गया, तो हम कहेंगे यही माइनस में आ रहा है तो सबसे कम यहाँ हो गया। तो इसका मतलब है इससे ऑप्शन ए तो चला गया, लेकिन बी सी डी मिल गए, चार तीन मिल गए तो, तो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया। अब ये चेक करना है कि एन टू ओ का कितना आया है, तो एन टू ओ का हमने देखा था कि प्लस वन आया हुआ था तो इसका प्लस वन हो जाएगा, ठीक है। और इसका जानते हैं एन ओ का कितना हो जाएगा, प्लस टू हो जाएगा, एन ओ टू का प्लस फोर हो जाएगा, और एन ओ थ्री माइनस का कितना प्लस फाइव हो गया। तो इसका मतलब इंक्रीजिंग ऑर्डर यही है, तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, बी ऑप्शन राइट ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन चेक कर, क्वेश्चन थर्ड फोर्थ अगर देखते हैं, कह रहा है nitrogen form the stable N two molecule but phosphorus is convert to P four from P two. तो कह रहा है एन टू जो मॉलिक्यूल होता है वो क्या होता है, स्टेबल होता है और ये मिलता है, ठीक है, फॉर्म करता है। लेकिन फास्फोरस जो है ना वो पी टू नहीं फॉर्म करता, पी टू से किसमें, पी फोर में चेंज हो जाता है, ठीक है। ये कह रहा है ऐसा क्यों हो रहा है, इसका हमें रीजन बताना है। Because of कह रहा है, पहला ऑप्शन से चेक करते हैं, देखो P pi P pi bond is strong in a phosphorus. तो पहली बात तो पी पाई मतलब डबल बॉन्ड होना जरूरी है। तो फास्फोरस का अगर स्ट्रक्चर आप पी फोर का देखते हैं तो कुछ आपको ऐसा स्ट्रक्चर आपको मिलेगा।
ठीक है, ऐसा स्ट्रक्चर पी फोर का मिलता है। तो इसमें तो पाई बॉन्ड है नहीं, डबल बॉन्ड तो है नहीं, तो यहाँ पे पाई, पी पाई का बात ही नहीं कर पाएँगे, ठीक है। तो पी पाई यहाँ पे होगा नहीं। हाँ, नाइट्रोजन अगर बात करें तो नाइट्रोजन ट्रिपल बॉन्ड का फॉर्मेशन करता है और यहाँ पर एक सिग्मा और टू पाई होंगे, तो इसका मतलब इसमें, अ, टू पाई, अ, टू, अ, पी पाई होगा। पी पाई क्यों कह रहे हैं, टू मतलब क्या होगा, जैसे हम एन एच टू है और टू एच टू और टू पी, अ, कितना हो जाएगा थ्री, तो टू पी थ्री जो है ना, ये पी आर वाइटल ही पार्टिसिपेट करता है पाई बॉन्ड के फॉर्मेशन में, इसलिए हम कहेंगे कि ये पी पाई है। ये भी क्या हो जाएगा आपका पी पाई है, लेकिन इसमें फास्फोरस में तो डबल बॉन्ड है ही नहीं है, तो पी पाई तो होगा नहीं, तो इसका मतलब क्या है कि ये फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा रॉन्ग, यानी P pi P pi bond is stronger in phosphorus. अगर फ-, बात करें तो फास्फोरस में, अ, बात करें तो यहाँ पर पी पाई पी पाई बॉन्ड, यानी जो यहाँ पे नाइट्रोजन है तो इसमें पी पाई पी पाई बॉन्ड होता है और स्ट्रॉन्गर होता है, ठीक है, इसलिए ये एग्जिस्ट करता है। लेकिन फास्फोरस में तो पी पाई पी पाई बॉन्ड होता नहीं होता है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर अगर बात करें तो पी होगा, ट्रिपल बॉन्ड पी हो जाएगा, तो ये बॉन्ड कैसे होते हैं, बीकर होता है। क्या होता है ये, बीकर होता है, इसलिए ये कन्वर्ट हो जाता है किसमें, पी फोर में। तो ये पी पाई पी पाई बॉन्ड जो होता है इस वीक इन ये फास्फोरस। हाँ, ये ऑप्शन आपका सही है, क्यों? क्योंकि पी पाई पी पाई बॉन्ड, अ, क्या होता है, वीक होता है, इसलिए यह P2 से किसमें चेंज हो जाता है, P4 में। मेन क्वेश्चन यहाँ से चेक करेंगे, इसका आंसर यही होगा, because कह रहा है कि, अ, but phosphorus converted to P4 from P2, तो P2 से क्या हो रहा है, P4 में चेंज हो रहा है। ये क्यों चेंज हो रहा है, इसलिए चेंज हो रहा है क्योंकि P pi P pi bond जो होता है P2 में वीक होता है, इसलिए वो P4 में डायमराइज हो जाता है। अब बात कर लेते हैं, यानी इसका ऑप्शन क्या हो गया, बी ऑप्शन है। फोर्थ, फिफ्थ ऑप्शन देखते हैं, यहाँ पर कह रहा है decreasing order of boiling point of the following hydride is. अब देखिए बॉइलिंग पॉइंट अगर देखना है तो हमें देखना होगा मॉलिक्यूलर मास। दो चीज़ें देख सकते हैं कि मॉलिक्यूलर मास कितना होगा या मॉलिक्यूलर वेट कितना होगा, या हम कह सकते हैं कि इसकी सरफेस एरिया क्या होगी, इससे हम बता सकते हैं, ठीक है। तो दो चीज़ें होती हैं, सरफेस एरिया होता है और मॉलिक्यूलर वेट होता है। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास है N H three nitrogen ammonia है, उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं एन एच थ्री है, और उसके बाद आपका फास्फीन है, और उसके बाद आर्सिन होता है, और उसके बाद यहाँ पर, अ, बीस, अ, एन, अ, एस बी एस थ्री होगा, आर्सिन बिस्मुथीन होगा, और उसके बाद यहाँ पे नाइट्रोजन फास्फोरस आर्सेनिक एंटीमनी, ठीक है, एस बी हो जाएगा, एंटीमनी मैंने मतलब बिस्मुथीन कहेंगे, ठीक है, एंटीमनी हो जाएगा, और उसके बाद बी आई एस थ्री है। लेकिन हाँ यहाँ पर दिया है, ठीक है, नाइट्रो अमोनिया हो गया, फास्फीन, आर्सिन और स्टीबीन, एस बी को क्या बोलते हैं हम, स्टीबीन बोलते हैं, ठीक।
तो यहाँ पर दिया हुआ है ना अमोनिया है, ठीक है, अमोनिया, फास्फीन, आर्सिन, स्टीबीन, ठीक है, तो एस बी एस थ्री दिया हुआ है, ठीक है। अब इसमें दिया है, कह रहा है कि इसका बॉइलिंग पॉइंट हाई होगा। तो देखो पहली बात यह है कि nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony and bismuth, जब आप टू टाउन जाते हैं, मूव करते हैं, तो साइज क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है। अब जब साइज आइटम का इंक्रीज होगा तो इस पर लगने वाला जो वंडरवाल फोर्स होता है उसका मान क्या हो जाएगा, वैल्यू हो जाएगा हाई। अब वंडरवाल फोर्स जब हाई हो जाएगा, ठीक है, तो इसका मतलब क्या है कि इसको सेपरेट करने के लिए आपको एनर्जी ज़्यादा देनी पड़ेगी, तो इसका बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज़्यादा हो जाएगा। या हम ये कहेंगे कि नाइट्रोजन है, फास्फोरस, आर्सेनिक, एंटीमनी और बिस्मथ, तो अप टू डाउन मूव करते हैं तो इसका एटॉमिक वेट या कह सकते हैं बढ़ेगा, तो हम कह सकते हैं एटॉमिक नंबर बढ़ेगा तो इसका मॉलिक्यूलर वेट, एटॉमिक वेट भी बढ़ेगा। तो ये मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन करेगा तो मॉलिक्यूलर वेट भी बढ़ जाएगा। तो मॉलिक्यूलर जब वेट जो होता है अगर वो इंक्रीज कर रहा है, ठीक है, तो मॉलिक्यूलर वेट जब इंक्रीज करेगा तो बॉइलिंग पॉइंट भी क्या हो जाएगा, वो इंक्रीज करेगा। सिंपल सी बात है। या आप साइज फैक्टर लगा लो तो साइज फैक्टर में क्या होगा, एटम छोटे हैं तो वंडरवाल फोर्स कम लगेगा, आइटम्स बड़े हो गए तो वंडरवाल फोर्स ज़्यादा लगेगा। तो इसको क्या करना है, गैस में उड़ाना है, यानी गैस में लेकर जाना है, तो गैस में थोड़ी ना जल्दी चेंज हो पाएगा, ठीक है। सिंपल सी बात है। देखो ध्यान में रखो, अगर बहुत बड़ी चीज़ है तो उसको आप गैस में बदलना चाहो, यानी ऊपर फेंकोगे तो बड़ी चीज़ ऊपर नहीं जाएगा, यानी गैस में नहीं बदलेगा, ऐसा समझो। गैस कहाँ जाता है, ऊपर ही जाता है। तो ये बात ध्यान में रखो कि वंडरवाल फोर्स जो होता है अगर वो हाई है, यानी साइज क्या है, बड़ी है, तो वंडरवाल फोर्स क्या होगा, बड़ा होगा, ज़्यादा होगा। वंडरवाल फोर्स अगर ज़्यादा हो रहा है तो हम ये कह सकते हैं कि इसका बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा, ज़्यादा ही होगा। तो यहाँ पर अगर बात करते हैं तो स्टीबीन यानी एस बी एस थ्री का सबसे ज़्यादा होना चाहिए, उसके बाद आर्सिन का। तो यहाँ पर देखिए हम यहाँ पे बात करें एस बी एस थ्री है और उसके बाद ए एस एच थ्री है और उसके बाद पी एस थ्री है और उसके बाद क्या हो जाएगा, सबसे कम किसका होना चाहिए, अमोनिया का होना चाहिए। तो ये सीक्वेंस होना चाहिए, ठीक है। लेकिन अब प्रॉब्लम यहाँ थोड़ी सी प्रॉब्लम खड़ी हो जाती है कहाँ पे, अमोनिया के केस में। क्यों? क्योंकि नाइट्रोजन का जो साइज होता है वो बहुत होता है स्मॉल, ठीक है, और स्मॉल साइज होती है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है हाई। अब स्मॉल साइज और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाई होने की वजह से अमोनिया क्या करता है, ये हाइड्रोजन बॉन्ड का क्या कर देता है, फॉर्म कर लेता है। तो जब हाइड्रोजन बॉन्ड का फॉर्मेशन करेगा तो इसका नंबर जो है वो तीसरे पे आ जाएगा। कहाँ पे आ जाएगा, तीसरे पर। ऐसे ध्यान में रखना है कि ये पहले पे हो गया, दूसरे पे हो गया, तीसरे पे। तो इसको हटा के कहाँ लाएँगे, यहाँ पे तीसरे पे लाएँगे। देखो इसका एटॉमिक, देखो यहाँ पर कभी कभी क्या होता है, भूल जाता है कि सीक्वेंस कहाँ जाएगा। तो यहाँ अमोनिया में देखो यहाँ पर थ्री है ना, तो थ्री है तो ये तीसरे में जाएगा, यानी थ्री ऐसे ध्यान में, तीसरे पे नंबर पे आ जाएगा। तो पहले क्या सबसे कम किसका होगा, फास्फीन का, उसके बाद किसका होगा, आर्सिन का, आर्सिन के बाद किसका होगा, अमोनिया का, अमोनिया के बाद क्या हो जाएगा, स्टीबीन का होगा, स्टीबीन के बाद अगर बी आई एच थ्री दिया तो उसका सबसे ज़्यादा होगा। लेकिन हालांकि इसमें एस बी एस थ्री तक ही दिया हुआ था, तो एस बी एस थ्री का सबसे ज़्यादा हो गया, फिर अमोनिया का उससे कम हो गया, आर्सिन का और कम हो गया, फास्फीन का और कम हो गया। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा आपका आपका सी ऑप्शन होगा, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन क्या करा है, nitrogen can form only one chloride with chlorine which is.
which is N C L three, whereas P, uh, P can form the, uh, P C L three and, uh, P C L five, this is, ठीक है। तो ऐसा कह रहा है कि इसमें जो अमोनिया Nitrogen है ना, वो Nitrogen क्या कर रहा है, वो एन सी एल थ्री का फॉर्मेशन कर रहा है, लेकिन कह रहा है कि फास्फोरस जो है वो पी सी एल थ्री भी बना रहा है और पी सी एल फाइव भी बना रहा है। तो ऐसा क्यों हो रहा है? तो देखो यहाँ पर Nitrogen का अगर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आप ड्रा करते हो तो Nitrogen का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, तो उसको लिख सकते हैं one S two, two S two, two P, two P क्या लिख सकते हैं, थ्री लिख सकते हैं। तो इसमें अगर हम बात करें तो यहाँ पर लिख सकते हैं Nitrogen का एटॉमिक नंबर होता है सेवन, और इसको लिखेंगे तो वन एस टू हो जाएगा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, टू एस टू और टू पी थ्री हो जाएगा, ठीक है। फास्फोरस का अगर देखते हैं तो आपका क्या जाता है, फिफ्टीन होता है, वन एस टू हो जाएगा, टू एस टू हो जाएगा और टू पी क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। थ्री एस टू लिखेंगे और थ्री पी क्या हो जाएगा, थ्री पी थ्री हो जाएगा। तो इस केस में आपको थ्री डी क्या लिख सकते हो आपका जीरो, तो थ्री डी जीरो जब लिखोगे ना तो यहाँ पर क्या होगा, डी आर्बिटल प्रेजेंट होगा। तो डी आर्बिटल प्रेजेंट होने की वजह से इसकी जो बैलेंसी होती है वो थोड़ी सी इंक्रीज होती है। वो तो थोड़ा समझ लो, जैसे मान लीजिए हमारे पास क्या है आपका थ्री एस है और ये हो गया आपका थ्री पी, और यहाँ लिखेंगे तो आपका मिलेगा थ्री डी। थ्री डी में कितने आर्बिटल होते हैं, फाइव होते हैं, तो ये हो गया आपका थ्री डी। देखो यहाँ पर टू इलेक्ट्रॉन आप फिल कर दोगे, यहाँ पर पी में देखो तो वन है, टू है और थ्री है, ठीक है। डी आर्बिटल होता है वैकेंट। तो देखो यहाँ पर जहाँ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं ना, सिंगल इलेक्ट्रॉन होता है, वहीं पर क्या कर सकता है वो कोवैलेंट बॉन्ड का फॉर्मेशन कर सकता है। तो अगर यहाँ पर देखेंगे तो थ्री इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड है तो यहाँ पर थ्री बॉन्ड होगा, तो इसका वैलेंसी जो होता है वो थ्री होगा। अब थ्री होगा तो एन सी एल क्या कह सकते हैं, पी सी एल थ्री बना लेगा। लेकिन अगर मान लीजिए इस इलेक्ट्रॉन को हम एक्साइट करा दिए, इलेक्ट्रॉन कहाँ पहुँच गए यहाँ पर, यानी एक्साइटेड स्टेट में अगर वो रिएक्शन कर रहा है तो इलेक्ट्रॉन कहाँ पहुँचेगा, तो हम कहेंगे वन टू और थ्री हो जाएगा, और वन इलेक्ट्रॉन कहाँ आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा। क्लियर। तो हम कहेंगे वन टू थ्री फोर हो जाएगा फाइव, तो हम कहेंगे यहाँ पे बैलेंसी कितने हो जाएगी फाइव, और फाइव में क्या बनाएगा पी सी एल फाइव। लेकिन Nitrogen के केस में ऐसा नहीं है। देखो यहाँ पर one S two, two S two, two P three आ रहा है, तो यहाँ टू एस में देखो कोई तो टू इलेक्ट्रॉन है और पी में कितना है आपका थ्री इलेक्ट्रॉन है, तो वन टू थ्री। अब डी तो है नहीं इसमें, तो अब डी आर्बिटल एब्सेंस है, तो इसका मतलब क्या है कि अब इससे ज़्यादा अपनी वैलेंसी एक्सटेंड नहीं कर सकता, तो हमें कह सकते हैं इसकी वैलेंसी कितनी होगी, नॉर्मल थ्री होगी। तो यहाँ पर क्या कह रहा है कि N C L three form होता है, जबकि फास्फोरस जो होता है वो पी सी एल फाइव और पी सी एल थ्री दोनों फार्म करता है। ऐसा क्यों? तो कह सकते हैं due to absence of d orbital in Nitrogen. तो Nitrogen में डी आर्बिटल एब्सेंस होता है इसलिए केवल एन सी एल थ्री का फॉर्मेशन करता है, जबकि फीस फास्फोरस में डी आर्बिटल प्रेजेंट होता है इसलिए N C L, P C L three और पी सी एल फाइव भी फॉर्म करता है।
हाँ, एक और क्वेश्चन इसमें देख लें कि मैक्सिमम जो है नाइट्रोजन वो कितनी वैलेंसी शो करेगा, तो मैक्सिमम अपनी एक वैलेंसी क्या कर सकता है, वो बढ़ा सकता है अगर उसके पास लोन पेयर, अगर कोई भी एटम है, अगर उसकी वह नॉर्मल वैलेंसी जो भी है वो आती है, जैसे नाइट्रोजन है थ्री आता है, लेकिन अब अमोनिया के साथ देखो यहाँ पे अमोनिया है ना, तो यहाँ पर देखो थ्री बॉन्ड फॉर्मेशन कर लिया तो वैलेंसी थ्री हो गई, लेकिन लोन पेयर है यहाँ पे, तो अब ये क्या कर सकता है, एक बॉन्ड और बना सकता है, तो यहाँ पे प्लस आ जाता है, तो कैसे वैलेंसी कितनी हो जाती है, फोर। तो नाइट्रोजन जो होता है वो जनरल वैलेंसी कितनी होती है उसकी फोर, थ्री होती है, लेकिन मैक्सिमम कितनी हो जाएगी तो फोर हो जाएगी, ठीक है। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मुझे लगता है कि ये क्वेश्चन आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। और अगर कहीं इस वीडियो में लगता है कि आपको कहीं प्रॉब्लम है तो आप उसे कमेंट कर सकते हैं, मैं अगले वीडियो में उसे करेक्ट करने की कोशिश करूंगा। और अगर कोई और आपको दिक्कत है या कुछ आपको पढ़ने हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।